Good morning to all the dear students. Today I am going to teach you English first of class 5th. Chapter number 6, Snow White and Seven Dwarfs. Snow White and Seven Dwarfs. Snow White मतलब जो बर्फ जैसा सफ़ेद हो, और सेवन ड्वार्फ्स मतलब सेवन ड्वार्फ्स मतलब बौने, और सात बौने। बौने मतलब जो बहुत छोटे होते हैं, जिनकी हाइट बहुत कम होती है। Snow White was a princess. Snow White कौन थी? एक प्रिंसेस, राजकुमारी थी। Her skin was as white as snow. उसका जो स्किन था, यानी जो आ, कह सकते हैं त्वचा जो थी, स्किन जो था, वो स्नो की तरह वाइट था, यानी बर्फ की तरह सफ़ेद था। So her parents named her Snow White. इसलिए उसके मम्मी पापा ने उसे क्या नाम दिया? Snow White. Her cheeks was as red as a rose, her hair was as black as ebony. और उसके जो पेरेंट्स थे उनने उसका नाम स्नो वाइट रखा। उसके जो गाल थे वो ऐसे थे जैसे कि रोज होता है, उस तरीके का रेड था। और उसके जो बाल थे वो ब्लैक थे, इबोनी। इबोनी क्या होता है? एक वृक्ष होता है, एक ब्लैक वुड होता है। So she looked beautiful in all ways, और वो हर तरीके से सुंदर दिखती थी। Her mother the queen died when she was few months old. जब वो कुछ ही मंथ की थी, कुछ ही महीनों की थी, तभी तो उसके मम्मी की डेथ हो गई। The king married again a very beautiful woman. और राजा ने फिर से, यानी उसके पापा ने, जो राजा थे, उन्होंने एक बार फिर से शादी कर ली, जो कि एक बहुत सुंदर औरत से उसने शादी कर ली। The new queen was the new queen was very proud of her beauty. जो नई राजकुमारी थी वो अपने उस अपने सुंदरता पर बहुत ज़्यादा घमंड था। She had a big magic mirror. उसके पास एक बहुत बड़ा मैजिक मिरर था। मिरर मतलब होता है शीशा, यानी जादुई शीशा था। Every day she looked in the mirror as she stood in front of it. She used to ask the mirror who was the most beautiful women in the world. यानी वो हर रोज क्या करती थी, अपने शीशे के सामने खड़ी होती थी और शीशे से यह पूछती थी कि इस दुनिया में सबसे सुंदर कौन से औरत है, यानी इस दुनिया में सबसे सुंदर औरत कौन है। The mirror mirror on wall what is the who is the fairest among us all. यानी वो अपने शीशे से पूछते थे कि मिरर मिरर बताओ इस दुनिया में सबसे सुंदर कौन है। Mirror replied that she was the fairest of all. और उसका जो शीशा होता था, जो मिरर था, वो हमेशा बताता था कि आप सबसे ज़्यादा सुंदर हो। The reply of the mirror pleased the queen very much. और जो ये रिप्लाई था, उत्तर था मिरर का, इसने राजकुमारी को बहुत ज़्यादा प्रसन्न कर दिया, यानी जो राज राज रानी थी उसको बहुत ज़्यादा प्रसन्न इस बात ने किया, क्योंकि उसे मिरर ने बताया कि वो दुनिया में सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल है। In few years Snow White grew up to be tall and very beautiful girl. कुछ साल बीत गए, स्नो वाइट जो थी वो और भी ज़्यादा बड़ी हो गई और बहुत ही सुंदर दिखने लगी। Her step mother queen become jealous of her. उसकी जो स्टेप मदर थी, यानी जो नई राजकुमारी थी सौतेली माँ, वो बहुत उससे ज़्यादा घृणा करने लगी, क्योंकि ये बहुत स्नो वाइट बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखने लगी, यानी उसके ब्यूटी से वो क्या करने लगी, जेलस होने लगी, ईर्ष्या करने लगी। One day when she asked the mirror mirror on the wall who is the fairest among us all एक दिन उसने अपने मिरर से पूछा कि इस दुनिया में सबसे सुंदर कौन सा है? द मिरर रिप्लाइड यानी उसके जो, उसका जो मिरर था वो बोला gracious queen you are the grand and tall आप सबसे शानदार हो, आप बहुत ही शानदार हो और आप बड़ी हो, सबसे बड़ी हो but Snow White is the fairest of you all यानी अब उसने बताया, उसके मिरर ने बताया कि जो स्नो वाइट है वो अब सबसे ज़्यादा सुंदर है इस दुनिया में। Hearing this queen become very angry ये सुनकर जो राज, जो रानी थी वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई, क्योंकि मिरर ने बताया था कि सबसे ज़्यादा सुंदर कौन है? स्नो वाइट है। इस बात से वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। ही उसके बाद क्या होता है? She ordered one of her servant to take Snow White to the forest and kill her उसने अपने एक सर्वेंट से कहा कि स्नो वाइट को जंगल में छोड़ दे और उसे मार दे। यानी जंगल में मार के उसे फेंक दे। But the servant could not kill the innocent girl लेकिन जो सर्वेंट था, उसे दया आ गई, उसने उस मासूम बच्ची को मारा नहीं। यानी स्नो वाइट को उसने मारा नहीं। He left her alive in the forest वो उसे ज़िंदा ही जंगल में छोड़ देता है। On the hill side Snow White saw a house और पहाड़ी के तरफ़ से स्नो पहाड़ी के तरफ़ स्नो वाइट जो थी उसे एक घर देखा। सी वेंट there वो वहाँ गई। The door was not locked और जो दरवाज़ा था वो भी खुला हुआ था। And she entered the house and saw the table उसने घर देखा और घर में उसने एक टेबल देखा। There was seven little plates and seven little spoons and seven little glasses on it उसमें छोटे छोटे सात ठो प्लेट थे सेवन लिटिल स्पून थे और सेवन लिटिल ग्लासेस थी। They were stood in the plates they were stood in the plates and clean water in the glass और जो स्पून था वो उसी में खड़ा हुआ था, यानी उसी में लगा हुआ था और ग्लासेस में स्वच्छ पानी था, साफ़ सुथरा। Snow White was very hungry Snow White बहुत भूखी थी। She ate a little from each plate and drank little from each glass उसने हर प्लेट से थोड़ा थोड़ा खाना खाया और पानी पिया। She went to the side room बगल वाले रूम में गई। There she saw seven little beds and clean white bed sheet उसने देखा कि सात छोटे छोटे बेड्स पड़े हुए हैं, जो कि बहुत अच्छे उस पर चद्दर पड़े हुए हैं। She was tired so she fell asleep one of them और उस पर से वो इतना थक गई थी कि वो एक किसी एक पर बिस्तर पर सो गई। The small house belong to seven dwarfs वो जो छोटा सा घर था वो स्मॉल सेवन ड्वार्फ्स का था छोटे छोटे बौनों का घर था। They used to dig a silver in the mountains ये लोग क्या करते थे? चांदी की खुदाई करते थे पर्वतों पर से।
When they return evening they found Snow White sleeping. जब वो रात को लौटते हैं, शाम को लौटते हैं तो उन्होंने देखा कि स्नो वाइट सो रही है। They stood around the bed and waited for her to wake up. वो चारों तरफ वो लोग खड़े हो गए और उसके बाद वो लोग उन लोग वेट करने लगे कि वो उठे। Snow White, the Snow White woke up, she was afraid. जब स्नो वाइट उठती है तो वो काफ़ी डर जाती है उन लोगों को देख करके। The dwarf politely asked her who she was. और ड्वार्फ, जितने भी ड्वार्फ्स रहते हैं वो पूछते हैं कि वो कौन है। She told them all about herself. उसने सच सच सब कुछ बता दिया। They felt pity for her. और ये बात सुन करके उन सारे बौनों को उन पर दया आ जाती है। So they let her live there. इसलिए वो उसे वहाँ रहने देते हैं। Snow White used to clean their house. और स्नो वाइट जो थी उनके घरों का की सफाई करने लगी, वॉश their cloth, उनके कपड़ों को सफा करने लगी, एंड कुक द डिनर, और डिनर भी उनके लिए पकाने लगी। तो the dwarfs are very pleased with her, इसलिए जो ड्वार्फ्स थे वो उससे बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाते हैं। Queen step mother of Snow White was very happy thinking Snow White has died. जो राज रानी थी वो बहुत खुश थी क्योंकि उसे लग रहा था कि जो स्नो वाइट है वो तो मर चुकी है। In her joy she didn't ask her mirror who is the fairest of all. और इस बीच में उसने कभी भी मिरर से ये नहीं पूछा कि इस संसार में सबसे ज़्यादा सुंदर कौन सा कौन है। फिर क्या होता है, suddenly one day she asked her mirror, mirror mirror on the wall who is the fairest among all. एक दिन फिर क्या होता है, उसे लगता है वो शीशे के पास जाती है और पूछती है कि मिरर मिरर ये बताओ कि हम में से सबसे सुंदर कौन है। Gracious queen you are the grand but tall but Snow White is fairest of all. और तो शीशे ने क्या कहा, जो मिरर था उसने बोला कि आप सबसे सुंदर हो लेकिन आपसे भी ज़्यादा सुंदर स्नो वाइट है। The queen became very angry and she asked the mirror where she was. और क्वीन इतना गुस्सा होती है, उसने पूछा मिरर से कि स्नो वाइट कहाँ है। The mirror replied that she was in the house of seven dwarfs. तो वो उत्तर देती है कि सेवन ड्वार्फ्स के घर में वो है। So she changed her into an old woman and took the poisoned comb with her and arrived seven dwarfs house. उसने क्या किया, एक बूढ़ी औरत का रूप ले धारण किया और वो पॉइजनड कॉम, यानी पॉइजन मतलब होता है जो जहर होता है, जहर और भरा कॉम्ब लेके जाती है सेवन ड्वार्फ्स के घर में। Snow White was sitting at the window. Snow White वहीं विंडो के पास बस बैठी रहती है। Come out my dear, I have bought a lot of things for you. At first Snow White hesitated. तो उसने कहा कि मेरी प्यारी बच्ची, मैं तुम्हारे लिए बहुत सारी चीज़ लाए लाई हूँ, यहाँ आओ मेरे पास। पहले तो वो जो स्नो वाइट रहती है वो थोड़ा सा शंका में आती है, थोड़ा सा हिचकिचाती है।
टू कम आउट बाहर आने से वो थोड़ा झिझकती है। But when the old man insisted her to came out जब बार बार वो औरत उससे कहती है the wicked woman wish to comb her hair and stuck to the poison comb in her hair तो वो बाहर आती है और उसके बाद वो जो और बूढ़ी औरत रहती है या जो औरत रहती है, वो उसकी इच्छा होती है कि वो उसके, उस पर ये कॉम्ब पॉइजन कॉम चला दे जिससे ये क्या हो जाए, मर जाए। The Snow White became unconscious and fell down जब उसने वो कंघी उसके उस पर चलाई तो वो क्या हो गई, बेहोश हो गई। In the evening when the dwarf came found Snow White lying unconscious in front of their house जब रात को क्या हुआ, शाम के टाइम पर वो सेवन ड्वार्फ्स जब वो वहाँ आई तो उन्होंने देखा कि स्नो वाइट बिल्कुल भी अचेत अवस्था में थी, बेहोश पड़ी थी। They took out the poison comb उसने उस कंघी को बाहर निकाला पॉइजन कॉम को। She got up and told them about the old woman तो वो उठी और जब उसको होश आया तो उसने वो सब औरत, वो बूढ़ी औरत के बारे में बताया कि वो एक बूढ़ी औरत आई थी, उसने उसे कंघी किया था और वो बेहोश पड़ गई। They forbade her to go out of the house और उन सबने उसे मना फॉरबेड मतलब मना कर दिया, बाहर घर से निकलना है, उसका मना कर दिया कि स्नो वाइट अब इसके बाहर ना निकले। The wicked queen asked her mirror again mirror mirror on the wall who is the fairest among all और जो विक्ड वुमेन थी क्वीन थी, जो थी, यानी राज, रानी जो थी, उसने फिर से अपने मिरर से पूछा मिरर मिरर इस समय सब दुनिया में या सबसे, हम में से सबसे सुंदर कौन है? Gracious queen you are grand and tall but Snow White is fairest of all यानी उस शीशे ने कहा कि आप सब बहुत सुंदर हो, लेकिन आप सबसे सुंदर कौन है? वाइट स्नो वाइट है। She was very angry again and she change herself into farmer's wife and took the basket of apples among them there was poisoned apple तो उसे बहुत गुस्सा आता है और उसने एक फार्मर यानी किसान के पत्नी का भेष धारण कर किया और वो बास्केट में एप्पल्स लेके गई जो कि पॉइजनड एप्पल थे। यानी उसमें भी जहर भरे हुए एप्पल्स थे। She again reach the dwarf's house and knocked वो कहाँ गई? ड्वार्फ्स के हाउस के पास गई और उसने खटखटाया दरवाज़ा। Snow White refuse to open the door Snow White जो थी, उसने दरवाज़ा खोलने से मना कर दिया। The queen gave her red apple and when Snow White took a bite she fell dead और जब क्या हुआ कि राज रानी ने उसे एप्पल दिया तो वो बीमार पड़ गई और मर गई। The wicked queen was very happy wicked queen जो थी बहुत खुश हुई। शी रैन बैक होम वह जल्दी से घर दौड़ करके गई। In evening the dwarf saw Snow White lying dead और शाम के टाइम पर जब ड्वार्फ्स आए तो उसने देखा कि वो जो लड़की थी स्नो वाइट वो मरी हुई पड़ी थी। They tried everything but all in vain. उन्होंने बहुत कोशिश की लेकिन सब व्यर्थ गया, वो उठ नहीं पाई। Snow White looked fresh and beautiful as a flower. They did not bury her into the her put her in coffin glass with some holes of passing air. After few days princess came that way she was coffin in which Snow White was lying dead. और उसके बाद उन्होंने क्या किया कि उस वो जब मर गई तो बहुत सुंदर दिख रही थी और उन्होंने क्या किया, उसे दफनाया तो एक जगह खाली रख दिया जहाँ से हवा पास हो सके। After a few days prince came prince came that they were saw his coffin in which Snow White was lying dead. एक राजकुमार आया जो कि तो उसने देखा कि एक कॉफिन, कॉफिन मतलब होता है जिसमें लाश को रखी जाती है, उसमें स्नो वाइट को मरे हुए देखा। He asked the dwarf to let him have the coffin, they agreed. उन्होंने कहा कि वो राजकुमारी को यानी जो ये स्नो वाइट को बाहर निकालने के लिए कहा कॉफिन से, और वो सब राजी हो गए। On the way horse with carrying the coffin stumbled, the piece of apple which was in her mouth came out. She opened her eyes and got up. और उसके मुंह में जो एप्पल लगा हुआ था, पॉइजनड एप्पल, वो उसके बाहर आ गया जब हॉर्स पर जाने लगी तो शी ओपनड हर आइज, उसकी आंखें खुल गई और वो खड़ी हो गई। The prince was overjoyed, और राजकुमार जो था वो बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हो जाता है। The prince took her to the father's palace and married her next day. और जो प्रिंस था वो उसे अपने फादर के पैलेस में ले जाता है, महल में ले जाता है और उससे शादी कर लेता है अगले दिन। One day the wicked queen asked the magic mirror, mirror, mirror on upon a wall, who is the fairest among us all. फिर से वो पूछती है कि हम में से सबसे सुंदर कौन है। The mirror replied, और मिरर ने उत्तर दिया, gracious gracious queen, you are the grand and tall, but Snow White is fairest of you all. यानी आप तो लंबी सुंदर हो, लेकिन सबसे सुंदर कौन है? स्नो वाइट है। Now the queen was very angry. In anger she threw a mirror down and she became so sad with jealousy that ended her life by taking poison. और उसने क्या किया कि वो गुस्से में शीशे को ही फोड़ देती है और वो इतना क्रोधित होती है कि जलन की आग में उसने अपने खुद जहर पी लिया। Tick the correct option. Snow White was a princess. Her mother the queen died when she was few months old. Snow White's stepmother the queen became jealous of her. The small house belonged to seven dwarfs. True false बताना है। Next, Snow White skin was as white as snow. True है। The new queen was very proud of her beauty. True. The Snow White present parents stood around her bed and waited for her to wake up. False है। The wicked queen stuck the poisoned comb in Snow and White hair. False है। Snow White ended her life by taking poison. ये फॉल्स है। इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट होता है। Thank you so much.